ज्योतिष विद्या के अनुसार शरीर पर तिलों का पाया जाना एक आम बात है। ये तिल हर एक व्यक्ति के शरीर पर किसी न किसी आकार और रंग में पाए जाते हैं। हमारे शरीर में कोई भी हिस्सा ऐसा होगा जहां तिल ना हो, मगर क्या आपको पता है कि इन तिलों का आपके स्वभाव, आपके भविष्य और आपके व्यक्तित्व के बारे में क्या मतलब है। आइए आज बात करते हैं सिर पर तिल के होने का क्या मतलब होता है। ज़्यादातर ये मान्यताएं हैं कि सिर के किसी भी हिस्से पर तिल का होना ये दर्शाता है कि वह व्यक्ति बहुत ही मोटिवेटेड होता है। वह अपने लक्ष्य को हासिल करके ही असीम सुख पाता है और उस लक्ष्य को हासिल करने की क्षमता भी रखता है। इसके साथ ही वह सामाजिक घटनाओं और राजनीति से जुड़े किस्सों में बेहद रुचि रखता है। यही नहीं, जिन लोगों के सिर पर तिल होता है वह अपने लक्ष्य को पाने के लिए कुछ दुनिया से हटकर सोचते हैं और उस, उसे हासिल करने की कोशिश करते हैं। दूसरी ये मान्यता है कि तिल का सिर के बाएं ओर होना दर्शाता है कि उस व्यक्ति को शादी के लिए लंबा इंतजार करना पड़ेगा। कुछ हालातों में ये भी माना जाता है कि उस व्यक्ति की शादी हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। अगर आपके सिर के बाएं ओर तिल है तो आपका विवाह देर से हो सकता है। अगली मान्यता यह है कि व्यक्ति के सिर के दाएं ओर तिल का होना दर्शाता है कि उस व्यक्ति को बहुत प्रसिद्धि और यश मिल सकता है या हासिल हो सकता है। जिम्मेदारी, गरिमा और ईमानदारी कुछ ऐसे पात्र होंगे जो उसे एक प्रभावी तरीके से उच्च पदों पर ले जाकर ही दम लेंगे और उन पदों को संभालने के लिए प्रेरित करेंगे। अगली मान्यता यह है कि जिस व्यक्ति के सिर के मध्य में तिल होता है वह व्यक्ति अपने जीवन में धन और खुद के लिए एक अच्छी किस्मत का निर्माण करने वाला होता है। ये मान्यताएं अलग-अलग लोगों की अलग-अलग प्रकार से हैं। आप इन मान्यताओं को 100% नकार सकते हैं और 100% मान सकते हैं। ये आपके विवेक पर निर्भर करता है। आज की जानकारी कैसी लगी? यदि अच्छी लगी है तो हमारी चैनल dosathitv को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे। वीडियो पसंद कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।